हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sri lanka vs zimbabwe के ओडीआई सीरीज के दूसरे महामुकाबला मैच में। दोस्तों यहां पर हम बात करेंगे श्रीलंका और जिम्बाब्वे के बीच में जो दूसरा ओडीआई मैच खेला जाएगा उसमें आपको किस खिलाड़ी को लेकर चलना है और किसे ड्रॉप करना है, कौन से ऐसे खिलाड़ी होंगे जो आपको पंटर के तौर पर इस्तेमाल होने वाले हैं और उसे अपने टीम में सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल करेंगे, किस खिलाड़ी को लेकर चलना है जिससे कि जीएल में आप अच्छे टीम बनाकर अच्छा प्रॉफिट कर कर यहाँ पर जाने वाले हैं। दोस्तों यहाँ पर हम सभी प्लेयर के बारे में बताएंगे आपको और जो खिलाड़ी होने वाले हैं वो आपको अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर खड़ा कर देने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, आपको वीडियो को पूरा वॉच करना है। आप यहाँ पे वीडियो अगर पूरा वॉच करते हैं दोस्तों तो एक बेहतर प्रेड-, अ, बेहतर प्रेडिक्शन देखकर आप बेहतर टीम बनाकर यहाँ पर अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं, ये आपका गारंटी है। ठीक है दोस्तों, तो आप यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं। बस आपको क्या करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है और अच्छे से प्रेडिक्शन करके यहाँ पे जाना है। और हम आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ 3 जीएल का टीम भी देने वाले हैं और साथ साथ हम आपको यहाँ पे बताने वाले हैं किस खिलाड़ी को लेकर चलना है और किसे ड्रॉप करना है। दोस्तों हम बात करें मैच का, तो मैच देखिए श्रीलंका और जिम्बाब्वे का है जो कि ओडीआई सीरीज चल रहा है, ओडीआई सीरीज चल रहा है और ये दूसरा मैच खेला जाएगा। ठीक है दोस्तों, वहीं पे हम बात करते हैं तो पहला जो ओडीआई मैच था वो आपको रद्द हो गया, मतलब अबॉन्डेड हो गया, उसका कोई रिजल्ट नहीं लिखना, कुछ वेदर अपडेट के कारण ऐसे हुआ है। तो ये आपका दूसरा भी देखने को मिल जाएगा, दूसरा मैच आपको कैसा रहने वाला है और वो हम आपको बात करने वाले हैं, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, मैच कहाँ पे खेला जाएगा और किस खिलाड़ी को आज के मैच में सीबीसी के तौर पे आपको इस्तेमाल करना है। चलिए थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं कि पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है और किस हिसाब से आपको यहाँ पर टीम बनाना है और किस खिलाड़ी को लेकर के चलना है। उससे पहले हम बात कर लें टॉप पिक्स का। ठीक है, टॉप पिक्स का देखेंगे टोटल पॉइंट्स अगर बात किया जाए तो बॉलर में यहाँ पर हम देखते हैं तो चार सौ छियालीस पॉइंट है, जो कि इनका लास्ट 25 ओडीआई का हम बात करते हैं, लास्ट 5 मैच में जो खेले हुए हैं उसका हिसाब अगर हम देखा जाए तो यहाँ पर 446 पॉइंट होता है। और बैट्स, बैट्समैन में देखेंगे, ये बॉलर है दोस्तों, बैट्समैन देखेंगे तो तीन सौ सत्तावन है से एर्चरिंगा और यहाँ पर एस समारविक्रमा का 299 है। जिम्बाब्वे की तरफ से देखेंगे आपको तो चार सौ बेरासी पॉइंट है एस रजा का और यहीं पर देखेंगे 308 पॉइंट है आर बॉल का, दो सौ बिरानवे है आर नगरवा का। ठीक है, तो ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आज के मैच में। नीचे आते हैं, ये हम आपको बताएंगे कि कहाँ पे मैच होने वाला है। तो मैच होने वाला है आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो में। ठीक है, श्रीलंका में ये मैच होने वाला है। और देखिए बैलेंस जो है पिच बैलेंस रहने वाला है, गुड फॉर प्रेशर, और यहाँ पर बारिश होने की संभावना है दोस्तों। तो आज के मैच में भी बारिश हो सकती है और बीच में हो सके तो मैच अगर बारिश होती रही तो फिर ये मैच पहले ओडीआई की तरह ये मैच भी कैंसिल हो जाएगा, मतलब अबाउंडेड हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि यहाँ पर एवरेज स्कोर कितना रहने वाला है। तो 200 एवरेज स्कोर इस पिच पर जाता है और टोटल विकेट जो है लास्ट 5 ओडीआई में 70 विकेट गिरे हुए हैं, जिसमें से बाई पेसर को जाता है 36 विकेट और 34 विकेट जाता है स्पिनर को। तो काफ़ी खतरनाक होने वाले हैं यहाँ पर पिच बैट्समैन के लिए और यहाँ पर बॉलर के लिए भी। चलिए देखते हैं थोड़ा सा हेड टू हेड में क्या परफॉर्म है दोनों के बीच में। तो टोटल चार मैच खेले गए हैं, जिसमें से श्रीलंका तीन बार जीती हुई है और वहीं पर देखेंगे जो जिम्बाब्वे की टीम है वो एक बार जीती हुई है। वहीं पे देखिए आज का जो अपडेट होगा तो यहाँ पर एक आपको अबोंडेड देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपको किसे लेके चलना है और किसे ड्रॉप करना है, कौन से खिलाड़ी आज के लिए आपके मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो कुशल मेंडिस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ये खिलाड़ी अपने टीम में जरूर लेकर चलेंगे। समर विक्रमा को अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नाइन्टी नाइन्टी वन परसेंट लोगों ने इसे सिलेक्शन करके लेकर चला है, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और देखिए सी मडांडे आज के मैच में काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, तो इस खिलाड़ी को अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। इसे आप एज अ पंटर के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे आज के मैच में, इसे अपने टीम में ज़रूर लेकर चलना ही है, इसे अपनी टीम में ज़रूर लेकर चलिएगा, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आज के मैच में। चलिए बात करते हैं बैटर में, तो बैटर में देखेंगे सी एरविन अच्छे खिलाड़ी हैं जिम्बाब्वे के, इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं। आर ब्रोड को अपने टीम में लेकर चलिएगा। सी एस लंका को हमने पिछले मैच में बताया था, इसे आप कैप्टन तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और वैसा ही हुआ, अच्छा परफॉर्म इनके बल्ले से निकला। ठीक है, ए फर्नांडो यहाँ पे इसे आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं और यहाँ पे और किसी को लेके नहीं चल रहा है। ऑलराउंडर में चलेंगे तो ऑलराउंडर में आप जा सकते हैं एस रजा के साथ, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और भयंकर खिलाड़ी है दोस्तों जिम्बाब्वे की तरफ से, इसे अपने टीम में जरूर लेकर चलिएगा। डी सनका को आज के मैच में ड्रॉप करके चलना है और एम शंभू को आप किसी दूसरे टीम में पंटर तौर पर इस्तेमाल करना है, जो कि हम टीम देंगे तो उसमें पता चल जाएगा इसे लेकर चलना है या नहीं चलना है। वहीं पर देखेंगे जे लेवेंगे को, तो इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं या फिर आप इसे ड्रॉप करके चल सकते हैं। चलिए बात करते हैं बॉलर में, तो डी मधुशंका हमने आपको बताया था ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है और देखिए कैसे अच्छा विकेट निकाला और जो भले ही ये मैच रद्द हो गया वो अलग बात है, लेकिन इनका परफॉर्मेंस अच्छा जा रहा था। अब आर नगरवा ये भी खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे अपने टीम में लेकर चलिएगा। एम सिक्स अपनी टीम में लेकर चलिएगा। डी चमेरा को आज के मैच में ड्रॉप कर सकते हैं, किसी दूसरे किसी दूसरे टीम में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करते हैं एम मुजरबानी का, तो इसे अपने टीम में लेकर चल सकते हैं, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और किसी को लेकर आपको लेकर नहीं चलना, ये सभी खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ये सभी खिलाड़ी को आप लेकर चल सकते हैं। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि आप पंटर के तौर पर किसे इस्तेमाल कर सकते हैं और कौन से खिलाड़ी होंगे जो आपकी टीम में काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं पंटर के तौर पर और उसे आप अपनी टीम में इस्तेमाल करना है, उसे हम बता दें, इसे आप अपनी टीम में जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, वो खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए यहाँ पे बात करते हैं पंटर तौर पर तीन खिलाड़ी को हम यहाँ पे लिए हैं, सी मरांडे को और एम सुम्बा को और यहाँ पे जेल वैंगो को। ये खिलाड़ी आपको तीन में से तीनों को लेकर चलना है आज के मैच में, ये तीनों खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा। ये खिलाड़ी एज अ पंटर के तौर पर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और 40 से 50 पॉइंट देंगे अगर पूरा मैच खेला गया तो आप इसे अपनी टीम में ले जरूर लेकर चलिएगा। चलिए अब बात करते हैं कि आप सीबीसी के तौर पर किसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कौन से खिलाड़ी होंगे सीबीसी के लिए जिसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलना है। तो कुशल मेंडिस अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा या एस समार विक्रमा, ये खिलाड़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इसे अपनी टीम में सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं और या फिर एस लंका के साथ जा सकते हैं, ये खिलाड़ी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑलराउंडर में देखेंगे तो ऑलराउंडर में हम मात्र आपको एस राजा को बोलेंगे, इसे आप सीबीसी के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, ये खिलाड़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बॉलर में आप जा सकते हैं डी मधुसुका की तरफ, ये खिलाड़ी सीबीसी के तौर पर एक नंबर में बेहतर है, ये इसे अपनी टीम में जरूर लेकर चलिएगा।
चलिए दोस्तों अब बात करते हैं कि टीम किस तरफ से लगाना है और कौन से खिलाड़ी को अपने टीम में लेकर चलना है। तो यहाँ पे हम बात करें टीम वन का, तो टीम वन में हम जो बना के रखा हुआ है वो देखेंगे हम यहाँ पे पाँच छः का कॉम्बिनेशन बना के रखे हुए हैं, जिसमें श्रीलंका का पाँच है, जिम्बाब्वे का छः है। विकेट कीपर के सेक्शन में देखेंगे कुशल मेंडिस मेरे टीम में होने वाले हैं, एस एम आर विक्रम हमारे टीम में होने वाले हैं, सी मरंडे हम इसे अपनी टीम में कैप्टन तौर पर इस्तेमाल करने वाले हैं जो कि पंटर तौर पर है। ठीक है दोस्तों, बैटर में देखेंगे तो बैटर में हम यहाँ पे तीन बैटर लेकर चले हुए हैं, जिसमें से सी एरविन और आर ब्रोल और एस लंका मेरी टीम में होने वाले हैं। ऑलराउंडर में हमने यहाँ पर दो ऑलराउंडर इस्तेमाल किया हुआ है, जिसमें से एस रजा और एम सुम्बा हमने इसे पंटर तौर पर इस्तेमाल किया है। ठीक है, बॉलर में देखेंगे तो डी चमेरा मेरी टीम में होने वाले हैं, ए फकरम और डी मधुशंका मेरी टीम में होने वाले हैं, जो कि हम यहाँ पर तीन खिलाड़ी को इस्तेमाल किए हैं इस टीम में। ठीक है, पहले टीम में आप इसे कैप्टन तौर पर रोटेट कर सकते हैं, कुछ खिलाड़ी को रोटेट करना है तो आप जा सकते हैं यहाँ पर एस लंका की तरफ, ये खिलाड़ी आपके लिए सीबीसी तौर पर इस्तेमाल अच्छे हो सकते हैं, या फिर कुशल मेंडिस और एस समरविक्रमा, ये दोनों खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप लेके जा सकते हैं सीबीसी के तौर पर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं दूसरे टीम में। दूसरे टीम में आप किसे लेके चलना है, हम यहाँ पर पूरा सिचुएशन के अनुसार बना के चले हैं, जिससे कि आप काफ़ी एक बेहतर टीम बना सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे श्रीलंका की टीम काफ़ी बेहतर है जिम्बाब्वे की तुलना में। ठीक है, जिम्बाब्वे की टीम थोड़ा सा कमज़ोर है, तो हमने यहाँ पर सात चार का कॉम्बिनेशन बना के रखा हुआ है। जैसे विकेट कीपर में देखेंगे दो खिलाड़ी लेके चले, कुशल मेंडिस को और एस समरविक्रमा मेरी टीम में होने वाले हैं। बैटर में देखेंगे तीन बैटर लेके चले हैं, सी एरविन और टी कैटनो को, जो कि मेरे टीम में पंटर तौर पर होने वाले हैं। ये खिलाड़ी अगर तीस चालीस पॉइंट भी कवर कराते हैं तो काफ़ी अच्छा होने वाला है जिम्बाब्वे की तरफ से, और ये डीटी देकर जाने वाले हैं। ठीक है, एस लंका मेरी टीम में होने वाले हैं और टी कैटनो मैंने इसे पंटर तौर पर इस्तेमाल किया, जो कि चौथे पार्ट में नोट पर आपको देखने को मिल जाएंगे। और यहीं पर देखेंगे ऑलराउंडर में दो ऑलराउंडर इस्तेमाल किए हैं, डी सनका और एस राजा मेरी टीम में होने वाले हैं। बॉलर में देखेंगे डी चमीरा, आर नगरवा और यहीं पर देखेंगे एम थिक्सकाना और डी मधुशंका। देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर ऐसे सिचुएशन में बनाया है, अगर श्रीलंका की टीम बहुत भारी पड़ेगी जिम्बाब्वे पर तो ये टीम आपके लिए काफ़ी बेहतर है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें से अगर जो विकेट लेने वाले हैं वो आर नगरवा और फिर एस राजा विकेट लेने वाले हैं, अगर पहले श्रीलंका बैटिंग करती है तो। ठीक है, और पहले जिम्बाब्वे अगर पहले बैटिंग करती है दोस्तों, तो वैसे स्थिति में हमने यहाँ पर जो जिम्बाब्वे के बैट्समैन है उसे हमने यहाँ पर ड्रॉप करके रखा हुआ है, जिससे कि ये बॉलर डी मधुशंका और डी चमेरा होने वाले हैं, तो इनको ज़्यादा स्कोर नहीं करने देंगे, एक सौ पचास के अंदर में ऑल आउट कर देंगे या फिर दो सौ स्कोर जा सकता है। वैसे स्थिति में जब चेस करने के लिए आएगी आएंगे कुशल मेंडिस, एस समरविक्रमा या फिर एस लंका, ये खिलाड़ी आसानी से मैच को जीत जाएंगे। तो ये टीम काफ़ी बेहतर होने वाली है जब श्रीलंका भारी पड़ेगी जिम्बाब्वे पर, तो ये टीम आपके लिए मोस्ट है, आप इसे अपनी टीम में इस्तेमाल कर सकते हैं। ये टीम को काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आप कैप्टन के तौर पर रोटेट कर सकते हैं इसे सीबीसी के तौर पर, या तो आप चाहे तो कुशल मेंडिस की तरफ जा सकते हैं सीबीसी की तरफ, या फिर आप जा सकते हैं एस लंका की तरफ। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे आप अपने टीम में सीबीसी तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं कि टीम थ्री में आपको कैसा इस्तेमाल करना है, कौन से खिलाड़ी को। देखिए कभी-कभी होता क्या है दोस्तों कि जो टीम का जीतने का चांस ज़्यादा रहता है, कभी-कभी वो टीम हार जाती है बुरी तरीक़ा से। तो वैसे सिचुएशन में आपको इस तरह का टीम बनाना है जिसमें श्रीलंका का हम चार लेके चले और जिम्बाब्वे का सात लेके चले हुए हैं। सभी सभी चलेंगे इसको लेकर श्रीलंका को लेकर हम यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा करने वाले हैं और यहाँ पे हम दोनों तरफ से लेकर चलेंगे जिससे कि लॉस नहीं हो। अगर उस वैसे बेहतर श्रीलंका बेहतर करती है तो श्रीलंका के पक्ष में टीम रहेगा और अगर जिम्बाब्वे करती है तो जिम्बाब्वे के पक्ष में टीम रहने वाला है। यहाँ पे देखेंगे एस विक्रमा जो कि चौथे डाउन पर आपको देखने को मिल जाएंगे और वहीं पर विकेट कीपर में सी मरांडे मेरे टीम में होने वाले हैं, मतलब दो यहाँ पर हम लेकर चले हुए हैं। बैटर में सी एरविन आरबर्ड और ए फर्नांडो ए श्रीलंका मेरे टीम में होंगे और ऑलराउंडर में एस राजा एम समूह का मैंने यहाँ पर कैप्टन तरफ इस्तेमाल किया हुआ है, आर नगर में और यहाँ पर देखेंगे बी जर्मन मेरे टीम में होने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम थोड़ा सा बात कर लें। देखें यहाँ पर हमने जो इस्तेमाल किया हुआ है श्रीलंका का ओपनर बैट्समैन को ड्रॉप करके और ये जो बॉलर होने वाले हैं वो अगर विकेट लेते हैं दोस्तों तो इनके जो ओपनर बैट्समैन होंगे श्रीलंका के वो आउट हो जाएंगे और फिर जो चौथे पाँचवें छठवें छठे डाउन पर आएंगे वो ये सब खिलाड़ी है जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे। और फिर ओपनर जो आएंगे चेस करने के लिए जिम्बाब्वे या फिर फर्स्ट टाइम में, तो ये सभी खिलाड़ी अगर अच्छे चले तो इनका परफॉर्मेंस अच्छा जाने वाला है और ऐसी स्थिति में आप ये टीम बना सकते हैं, आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सीबीसी के तौर पर आप रोटेट कर सकते हैं कुछ खिलाड़ी को, या फिर आप जा सकते हैं एर नगरवा की तरफ, या फिर आप जा सकते हैं सी एरविन की तरफ। ये खिलाड़ी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में आपको ये टीम बनाना है, ये टीम आपके लिए काफ़ी हेल्प करने वाला है और जीएल में अच्छा प्रॉफिट करके जाने वाले हैं। दोस्तों ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा, तो आप मैं टेलीग्राम पे जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाइए और मेरे साथ टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। फाइनल टीम आपको वहीं पर दिया जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, मिलते हैं टेलीग्राम पर।